मौसम बदल रहा है क्योंकि अब वसंत ऋतु आने वाली है और उसी के साथ ही नए पौधे, पौधों में नई नई कोपलें निकलेंगी, नई नई पत्तियां आएंगी। Hello and welcome back to the channel. मेरा नाम है मीनू और मैं आपके संग होम ऑर्गेनाइजेशन, किचन ऑर्गेनाइजेशन और होम डेकोर से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ। तो गाइस, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आपको वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के संग शेयर करिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज मैं ना गाइस पहले आंगन से शुरुआत की, मैंने पहले आंगन की सफाई की क्योंकि बहुत ज़्यादा पत्तियां गिर रही हैं तो आंगन गंदा हो गया है। और अब घर में मैं आ गई, जैसे कि इतने दिनों से हमारे यहाँ धूप नहीं निकल रही थी तो सभी खिड़की दरवाजे बंद रहते थे तो बहुत ज़्यादा गंदा नहीं होता था और खिड़की दरवाजे भी ज़्यादा गंदे नहीं होते थे। लेकिन अब थोड़े दिनों से, एक हफ्ते से धूप निकल रही है तो अब खिड़की दरवाजे खुलेंगे तो उनको साफ़ करना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो मैंने आज शुरू किया है, पहले जब जिस दिन भी मैं डस्टिंग का काम करती हूँ या झोल मारने का ना, तो उस दिन जाले जिस दिन भी निकालती हूँ तो मैं सभी कमरों की एक साथ निकाल देती हूँ, लेकिन डस्टिंग मैं रूम बाय रूम करती हूँ। तो आज मैं ये आगे के छोट दोनों रूम की करने वाली हूँ। और ये देखिए दरवाजे के पीछे जो स्टॉपर होते हैं उनके पास इतनी सारी झोल लगी थी तो उनको ब्रश की मदद से मैं सफाई कर रही हूँ। इनकी मदद से ना ये बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और इस ब्रश से ना आप चाहें तो सोफे भी साफ़ कर सकते हैं, मैट्रेसेस भी साफ़ हो जाती हैं, खिड़कियां भी साफ़ हो जाती हैं, बहुत अच्छे से ये क्लीन कर देता है। ये मैं विशाल से ली थी, वैसे ऑनलाइन अगर मुझे इसकी लिंक मिलेगी तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। तो ऐसा ही मैं दो तीन तरह के ब्रशेज़ रखी हूँ, जैसे कुशन्स को और सोफ़े को साफ़ करने के लिए अलग ब्रश है, खिड़की दरवाज़ों के लिए अलग ब्रशेज़ हैं। तो इस तरह से मैं सब ब्रशों को अलग रखती हूँ और क्लीनिंग टूल्स मैं एक साथ एक जगह पे रखती हूँ, जिससे जब भी हमें ज़रूरत हो ना वो हम अपना बास्केट उठाएं और सफाई कर सकते हैं। तो आज मैं इन दोनों रूम की डीप क्लीनिंग कर रही हूँ और खिड़की दरवाजे भी बंद थे, वैसे तो धूल नहीं बहुत ज़्यादा आई है, लेकिन मैं इनको सफाई कर दे रही हूँ क्योंकि अब धूप आ रही है ना, तो खिड़कियाँ मैं खोल के रखती हूँ ताकि कमरों में भी सूर्य देवता की रोशनी बनी रहे। और इससे बोलते हैं ना कि सूर्य की किरणें जहाँ भी पड़ती हैं वहाँ के सारे कीटाणु ख़त्म हो जाते हैं और घर भी हमारा थोड़ा सा पॉजिटिव वाइब्स घर में आती हैं और साफ़ सुथरा घर एक अच्छा सा मतलब खुशबू सी रहती है। तो इसीलिए जब भी धूप निकलती है मैं कमरे खोल के रखती हूँ, खिड़की दरवाजे सारे खोल देती हूँ। और अब मैं आ गई यहाँ पे साफ़ करने के लिए। ये रैक भी ना थोड़े थोड़े दिनों पे इनकी डीप क्लीनिंग करनी पड़ती है क्योंकि वो जो बारीक डस्ट होता है ना वो ऐसे तो नहीं दिखता है, लेकिन जब आप उस पर उंगली फेरेंगे ना तो बिल्कुल हाथों में चिपक जाता है। तो मैं किसी भी पुराने टॉवेल के कपड़े से या फिर बेडशीट के कपड़े से ये सब सफाई करती हूँ।
और अब मेरी सफाई हो गई तो मैं इसके बाद झाड़ू मार रही हूँ। और जब भी मैं झाड़ू मारती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि दरवाज़ों को बंद करके हर एक कोना मैं अच्छे से क्लीन करूँ, क्योंकि कई बार ना गंदगी किनारे इकट्ठा हो जाती है। अब मैं आ गई अपने बेडरूम में और गाइस आप भी अपने ड्रेसिंग टेबल के साइड में ना कुछ हुक्स लगा सकते हैं जिस पे आप बहुत सारी चीज़ें हैंग कर सकते हैं। जैसे मैं अपने हेड बैंड्स वगैरह, सेफ्टी पिन, क्योंकि सेफ्टी पिन वगैरह छोटी चीज़ें होती है ना, जल्दी मिलती नहीं है। मैं तो इसको इसलिए यहाँ पे चिपका रही हूँ, ये वुडन का हाथी वाला मतलब है, है हुक, मैं बनारस से लेके आई थी और इसको डबल साइडेड टेप से मैं चिपका दे रही हूँ। इसमें मैं अपने हेडबैंड सारे रखूँगी और कुछ सेफ्टी पिन्स रखूँगी। अब गाइज क्या होता है ना, जो होम मेकिंग है वो एक दिन का जर्नी नहीं है कि एक दिन हमने साफ सफाई कर ली और हमारा काम सॉर्टेड है। ये हमारा रोज का काम है और रोज हम कुछ ना कुछ नया सीखते हैं। तो जैसे कभी-कभी क्या होता है ना, हम कुछ सामान लगाते हैं और उसकी यूजिबिलिटी हमको उतनी नहीं मिलती है सेटिस्फैक्ट्री, तो हम उसको चेंज कर देते हैं। जैसे वो हुक मैं लगाई थी ना, तो उस पे जो जैसे बच्चों के बेल्ट वगैरह के जो बकल होते हैं वो उसमें नहीं आ पाते थे, उसका चौड़ा मुंह होने की वजह से। तो मैंने ये हैंगर टांग दिया और इसमें ना बच्चों के जितने भी बेल्ट्स हैं, कैप हैं, सब इसमें आराम से आ जाएंगे। और इसमें ना बहुत ज़्यादा हुक्स भी हैं और ये स्मॉल स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रहा है और ये थोड़ा सा स्टर्डी भी है। और वो थोड़ा सा हिलता डुलता रहता था और जब भी हम वार्डरोब खोलते थे थोड़ा सा हाथ लगता था तो नीचे सामान गिर जाता था, लेकिन इसके संग ऐसा नहीं है, तो इसीलिए मैंने चेंज कर दिया है। तो गाइज़ जब भी आपको भी लगे ना कि अब हमें जैसे कोई भी चीज़ हम चेंज कुछ किए हैं और उसकी उपयोगिता उतनी नहीं हो पा रही है, तो हमें टाइम टाइम पे उसको चेंज कर देना चाहिए। तो वही है कि होम मेकिंग या हाउसवाइफ का काम ये नहीं है कि हम एक बार जो चेंजेस कर दिए वो हमेशा के लिए हो गया। कभी-कभी हमेशा चेंजेस होते रहते हैं, हम अपनी यू मतलब अपनी उपयोगिता के हिसाब से चेंजेस करते रहते हैं। और ये बच्चों का वार्डरोब मैं अरेंज कर रही हूँ, इसमें इनका टॉय सेक्शन है, तो बच्चे रख तो देते हैं, हालांकि वो अपनी चीज़ें खुद से रखने लगे हैं, लेकिन मैं कभी-कभी ना उनको देखती हूँ, उनको अरेंज कर देती हूँ। कुछ इधर-उधर पड़े हैं उनके खिलौने जो मिस ना हो तो मैं रख देती हूँ। जैसे कि ये ऊनों का था तो वो पतला वाला रबर बैंड लगाने से ना ये इधर-उधर हिलता है और कई बार गिर जाता है। तो कई रबर बैंड होते हैं जो टाइट होते हैं बाल में, तो वो मैं लगा देती हूँ, मैं बाल में नहीं लगाती हूँ क्योंकि टाइट से ना मेरा सर दर्द होने लगता है। तो ये सब चीज़ें मतलब लगाने के लिए सही होती हैं और ये थिक होती हैं ना तो उसमें पेपर या कार्ड के हैं ना तो वो मुड़ते भी नहीं हैं। नहीं तो कार्ड की चीज़ों में पतले वाले रबर बैंड लगा दीजिए तो वो कॉर्नर से फटने लगते हैं। और अब इसके ऊपर जो बास्केट है ना गाइज, इसमें बच्चों की सारी कॉपीज़ रहती हैं और उनमें उनके कुछ पेपर वगैरह, क्वेश्चन पेपर, आंसर शीट्स जो एग्ज़ाम के हैं, टेस्ट के मिलते हैं, तो वही सब मिले हुए हैं। तो क्योंकि अब फाइनल एग्ज़ाम्स आ रहे हैं तो पहले की जो चीज़ें हैं जिनका उनको यूज़ नहीं है वो सब मैं सॉर्ट आउट करके हटा दूंगी। और ये मेरा एक फोल्डर है, ये साइड से थोड़ा फट गया था तो उसको मैं ग्लू गन से चिपका दे रही हूँ। गाइस ग्लू गन तो हमारा काम इतना आसान कर दिया है ना कि सबके घर में एक ग्लू गन तो होना मस्ट है और बहुत ही इजी होता है, मतलब झट से कोई भी काम फिक्स कर देता है। तो मैं आज सारे पेपर बच्चों के सब सेग्रीगेट कर रही हूँ और उनको मतलब सबको मार्क करके अलग-अलग फोल्डर्स में रख रही हूँ। सर्टिफिकेट्स जो बच्चों ने पाए हैं, उनके रिपोर्ट कार्ड सब अलग जगह रख रही हूँ। और जिन पेपर्स की ज़रूरत नहीं है, फालतू में क्लटर्ड क्लटर किए हुए हैं, मतलब ज़रूरी है कि गाइज आप टाइम टाइम पे ना अपने घर को declutter ज़रूर करें। इससे ना नेगेटिविटी भी घर में नहीं आती है और हमारे घर में ना स्पेस भी बनी रहती है। और हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि जो जैसे नहीं जिनकी ज़रूरत है उनको इमोशनल ना होके, मतलब उनको प्रैक्टिकल होके उनको हमें सॉर्ट आउट कर देना चाहिए। कई बार मैं भी सोचती थी कि अरे इसको कैसे फेंकूँ, ये तो कपड़ों के मामले में, या कई बार हम डिसीज़न नहीं ले पाते हैं, लेकिन हमें ना प्रैक्टिकल होके बहुत सारी चीज़ों को declutter करना चाहिए जो हमारे यूज़ की नहीं है। तो इतना देखिए कबाड़ा निकला। और अब ये श्रवण के रूम का उनका ड्रॉर है और इसकी हालत आप देख सकते हैं कितना मैसी लग रहा है। कल मैं आई और उनके ड्रॉर में से मैं कुछ सामान लेने के लिए आई थी और मैं जब देखी ना तो मुझे इतना ज़्यादा गुस्सा आया। तो मैं सोची कि जब ये लोग स्कूल चले जाएंगे तो मैं इसको क्लीन करके रखूँगी, क्योंकि मुझे मैसी चीज़ें बिल्कुल नहीं पसंद हैं। तो और बच्चे ना ज़रूरत की चीज़ें, और कई कई बार क्या होता है घर में उसको ना थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक का बहुत शौक़ है, इंजीनियर बनने का, तो वो करता रहता है, सब चीज़ें रखता है। और ये मेरा बच्चों ने ना विंटर ब्रेक में असाइनमेंट बनाया था, तो ये पेपर बहुत थिक वाला पेपर था, तो इसको मैं नीचे एज अ लाइनर बिछा दे रही हूँ, इसका यूज़ भी हो जाएगा। और ये एक मिठाई का डिब्बा है, इसको मैं उसमें रख के सेग्रीगेट कर रही हूँ। और ये देखिए मिठाई का ही डिब्बा है, इसको मैं लगा रही हूँ और ये अपनी जगह से हिले ना ना गाइस, इसलिए मैं इसके नीचे डबल साइडेड टेप चिपका दे रही हूँ क्योंकि क्योंकि बच्चे क्या होता है ना कि ड्रॉर को बहुत रफली खींचते हैं, तो अगर वो चिपका नहीं रहेगा ना अपनी जगह पे तो सारा सामान अंदर का इधर उधर बिखर जाएगा। इसीलिए मैं डबल साइडेड टेप उसके अंदर ऑर्गेनाइजर में भी लगा रही हूँ और इस बॉक्स के नीचे भी मैं लगा दूंगी, वो मैं बाद में लगाऊंगी, पहले अरेंज कर ले रही हूँ तब। बच्चों की क्या आदत होती है ना, स्पेशली मेरे बड़े बेटे की, कि जितने भी बैटरीज हैं और जितने भी स्क्रूज़ हैं और मतलब जितने मैग्नेट्स, ये सब चीज़ें, जितनी इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें उसको कहीं भी मिल जाती हैं ना, वो जोड़ तोड़ के इधर उधर करता <laughs> रहता है। तो मैं वही उसकी पेन चेक कर रही हूँ, स्केच पेन चेक कर रही हूँ, सबकी जो भी फेंकना है उसको declutter करूँ, हटाऊँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेसी हो रखा था। और हम लोगों को ना टाइम बाय टाइम देखना चाहिए, क्योंकि बच्चे कई बार पूरा कबाड़ा भर देते हैं और इससे ना जब ज़रूरत की चीज़ें ना मिलती नहीं हैं। तो गाइज़ ये है देखिए फाइनल लुक, कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं आ गई आंगन में और मैं इस गमलों की सफाई करने के लिए ना पुराने सॉक्स का इस्तेमाल करती हूँ। उनको गीला करके ना, कई बार क्या होता है सॉक्स नहीं फटते हैं लेकिन उनकी इलास्टिक लूज़ हो जाती है, तो उनको आप क्लीनिंग के इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो गाइज़ ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए and thank you for watching. Bye.